टिफ़िन में आज क्या बनाएं, ये एक क्वेश्चन से हर कोई परेशान रहता है। Welcome to Dimple Khanna's cooking classes. आज यही क्वेश्चन का हम आंसर लेके आए हैं आपके लिए और लेकर आए हैं हमारी बहुत ही अमेजिंग क्लास जो है हमारी lunch box and tiffin special. इसके अंदर हमने आपको मील बॉक्सेस बताए हैं जो परफेक्ट है अगर आप अपना बिजनेस स्टार्टअप करना चाहते हैं कोई फूड डिलीवरी ऐप पे, या फिर आप अपना होम क्लाउड किचन शुरू करना चाहते हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं हम कि हमने कौन से कौन से मील बॉक्सेस इसमें कवर किए हैं। सबसे पहले जो आप देख रहे हैं यह है हमारा सोयाबीन मील बॉक्स। इसके अंदर हमने मल्टीग्रेन चपाती, सैलड, साथ में फ्रूट्स रखे हैं, आप देख सकते हैं। सारे ही मील बॉक्स बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस है, कलरफुल है, आई कैची है, सारे आप देख सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे लिया है हमारा साबूदाना मील बॉक्स। हर हमने रेसिपी के साथ में उसे कॉम्प्लीमेंट करने वाली साइड डिशेस भी बताई है। हर रेसिपी के साथ हमने किस तरह से आप इसे न्यूट्रिशियस कर सकते हैं, किस तरह से इसके साथ कॉम्प्लीमेंट करने वाली चीज़ें ऐड कर सकते हैं मील बॉक्स में, ये भी हर रेसिपी के साथ और हर मील बॉक्स में अच्छे से डिटेल में बताई है। ये मील बॉक्स के बाद अब आप देख रहे हैं हमारा पनीर भुर्जी मील बॉक्स। ये बहुत ही ज़्यादा डिलिशियस है और बहुत ही ज़्यादा एपेटाइजिंग दिखता है, आप देख सकते हैं। इसके साथ भी हमने सैलड, फ्रूट्स, पूरे मील बॉक्स को अच्छे से प्रॉपरली हमने आपको यहाँ पे डिटेल में बताया है कि किस तरह से आप सेटअप कर सकते हैं। इसके बाद अब आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारा वेजिटेबल पैनकेक मील बॉक्स। ये एक सेवरी पैनकेक मील बॉक्स है। इसी के साथ साथ हमने आपको यहाँ पे चटपटे मखाने भी सिखाए हैं जो बहुत ही ज़्यादा डिलिशियस लगते हैं। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं हमारा उपमा मील बॉक्स। ये उपमा मील बॉक्स में इसी के साथ हमने पिन व्हील्स भी सिखाए हैं जो एक स्वीट ट्रीट है जो बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो अगर आप बच्चों को ये टिफ़िन में देंगे या फिर अगर आप अपना खुद का क्लाउड किचन या फिर कोई भी आउटलेट शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये सारे मील बॉक्सेस बिल्कुल परफेक्ट है। अब आप देख रहे हैं हमारा बीटरूट पराठा मील बॉक्स। आप देख सकते हैं पराठा कितना कलरफुल लग रहा है, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। इसी के साथ जाने के लिए हमने यहाँ पे एक बहुत ही अमेजिंग सी टमेटो चटनी भी कवर की है। ये इसमें आप देख सकते हैं हमने कोई भी एडेड कलर नहीं डाला है, ये बिल्कुल नेचुरल है। तो हमारे बीटरूट पराठा मील बॉक्स के बाद हम देख रहे हैं हमारा सेवई मील बॉक्स। सेवई के साथ में हमने यहाँ पे आलमंड्स बनाए हैं। ये मसालेदार आलमंड्स बहुत ही डिलिशियस लगते हैं और न्यूट्रिशियस है। साथ में हमने बहुत ही हेल्दी यहाँ पे सेवई बनाई है। इसके बाद अब आप देख रहे हैं हमारे मिक्स वेजी मील बॉक्स। इसके अंदर हमने मिक्स वेजिटेबल बनाया है, साथ में मल्टीग्रेन की चपाती बनाई है। प्रॉपरली किस तरह से आपको पैक करना है, किस तरह से आपको लेआउट करना है, मील बॉक्स सेटअप कैसे करना है, ये हर डिटेल हमने आपको इस क्लास में अच्छे से बताई है। इसके बाद अब आप देख रहे हैं हमारा आलू टिक्की सैंडविच मील बॉक्स। ये आलू टिक्की सैंडविच के अंदर जो कॉन्डिमेंट्स बनते हैं वो सारे हमने इसके अंदर बताए हैं। इसी के साथ सैंडविच आप देख सकते हैं कितने प्रोफेशनली हमने कट करके सेट किया है इसके अंदर। इसी के साथ हमने यहाँ पे मसाला आलमंड्स रखे हैं।
इसके बाद अब आप देख रहे हैं हमारा फ्रैंकी मील बॉक्स। ये फ्रैंकी मील बॉक्स के अंदर हमने ये फ्रैंकी किस तरह से बनाई है, अच्छे से इसे सेटअप किस तरह से किया है, इसके साथ जाने वाली डिप, हर डिटेल अच्छे से आपको एक्सप्लेन की है, अच्छे से आपको प्रैक्टिकली सिखाई है। आप देख सकते हैं कितना डिलिशियस और एपेटाइजिंग लग रहा है ये। इसके बाद अब आप देख रहे हैं हमारा पोहा मील बॉक्स। पोहा एक बहुत ही सिंपल रेसिपी होती है और हर कोई बनाता है, बट ये काफ़ी टेक्निकल होती है। परफेक्ट वे में आपको ये किस तरह से बनाना है ये हमने आपको यहाँ पे बताया है। इसी के साथ पूरा मील बॉक्स कैसे सेटअप करना है, किस तरह से आपको अच्छे से इसे पैक करना है, वो भी बताया है। अब आप देखते देख रहे हैं हमारा कटलेट मील बॉक्स। ये कटलेट मील बॉक्स में इसी के साथ जाने के लिए हमने एक स्नैक भी बनाया है जो है हमारे मसालेदार मखाने। ये मखाने बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो अब आपने देखे हमारे सारे मील बॉक्सेस। अगर आपको भी ये क्लास ज्वाइन करनी है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर्स पे कॉल या WhatsApp करके आप हमारी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी इंस्टीट्यूट गवर्नमेंट रिकग्नाइज्ड और आईएसओ सर्टिफाइड है। हर कोर्स हमारा आपको सर्टिफिकेट के साथ में मिलता है, तो आप हमारे कोई भी कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे पास एक वाइड रेंज है हमारे ऑनलाइन कोर्सेज की, जो आप कहीं से भी कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे कॉल या WhatsApp करके।